हलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टू माई चैनल फ्रेंट्स आज मैं आपको मैक रिम की बटरफ्लाइ बनाना बताऊंगी बटरफ्लाइ वाल हैंगिंग तो फ्रेंट्स इसके लिए मैंने यहाँ पे कुछ चाहिए लिया है जैसे कि यह गुल्डन बीर्स चाहिए आपको थ्री टा तो इसी से मैं करूंगी तो फ्रेंट्स चलिए इसको स्टार्ट करते हैं बनाना तो फर्स्ट आपको चाहिए वान यहाँ पे फोर मैंने लिया है रेट और यहाँ पे टू ब्लैक तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं फ्रेंट्स यह जो कॉर्स है मैंने वन एन हफ म इसी तरीके से और यहाँ पे 2 red kod तो total 3 यहाँ पे red kod देखिए मैंने यहाँ पे 1 kod में यहाँ पे 1, 2, 3 red और यहाँ पे 2 black color kod यहाँ पे attach किया है तो friends अब जो यह side kod है इसको मैं black से यहाँ पे pipe in लगाऊंगी इस side से देखिए 1 अब मैं इस साइट पे करूँगी और फिर से इस साइट पे तो टोटल अब को यहाँ पे 6 टाइम पाइप इन लगाना है इस तरह से इसको बना लेना है और फ्रेंट्स अब मैं यहाँ पे जो 3 ब्लैक कॉर्स है इसमें मैं बीर्ट टालूँगी तो यहाँ पे देखिए देखिए मैंने यहाँ पे लिया है 3 टाइप्स का बीट यह बरा और यह मिडिल और यह छोटा तो यहाँ पे देखिए फ्रेंट्स यहाँ पे जो फ्रस्ट कॉर्ड है इसमें मैंने बरा और ऐसे करके मैंने अटाज किया है अब ये जो red cord है इसमें मैं सब को यहाँ पर pipe in लगाओंगी सब cords को one one करके यहाँ पर tightly pipe in लगा देना है यहाँ पर complete हो गया है अब देखिए जो number 3 यहाँ पर cord है black उसमें pipe in लगाना है यहाँ पर pipe in लगाने के बाद फिर से friends इसको इस तरफ लेके फिर से यहाँ पर three time देखिए यहाँ पर हुआ one अब इस side में लेके यहाँ पर two और फिर से इस side पर total three यानि की six time यहाँ पर फिर से pipe in लगाने के बाद अब मैं यहाँ पर base टालूंगी यहाँ पर three में जो cord है इसमें one two three करके base टालना है तो अब देखिए यहाँ पर हुआ है मैंने यहाँ पर लगाया है three beads और अब मैं फिर से यहाँ पर pipe in लगा दूंगी tightly जैसे कि मैंने यहाँ पर लगाया था यहाँ पर आया है black cord अब देखिए इस red cord से मैं design बनाऊंगी तो यहाँ पर पहले pipe in लगाऊंगी सारे red cord से अब देखिए यहाँ पर जो cord से आया है उसमें मैं one यहाँ पर छोटा small वाला यहाँ पर लगाऊंगी bits इस तरीके से और यहाँ पर फिर से यहाँ पर pipe in लगा दूँगी अब black में फिर से यहाँ पर three time pipe in लगेगा और देखिए यहाँ पर जो cord आया है उसमें मैं one बरा यहाँ पर बिर्ज डालूंगी और सारे cord से यहाँ पर pipe in लगा दूँगी यहाँ पर हो गया है देखिए फ्रंस तो यह जो black cord है वो इस तरह ही रहेगा और अब मैं यह जो two है इससे design बनाऊंगी तो यहाँ पर pipe in लगेगा फिर से यहाँ पर three time देखिए one इस साइड में one और फिर से इस साइड में यहाँ पर हो गया three तो अब यहाँ पर जो cord है इसमें two यहाँ पर मैं बिर्ज डालूंगी यहाँ पर जो है two बड़ा और big small अब यहाँ पर pipe in लगा देना है तो fronts यह बहुत ही simple design है और बहुत ही सुन्दर है तो मैंने और भी one video डाला है butterfly की आप मेरी channel पर जाकर जरूर देखे जो black cord यहाँ पर आया है pipe in लगाते तो अब यह जो black cord है इसी same cord से मैं फिर से इस तरफ लएके note लगाना यहाँ पर start करूंगी देखे फ्रेंस यहाँ पर हो गया है pipe in लगाना अब मैं one extra cord को यहाँ पर join करूंगी इस तरह के से देखे यहाँ पर हो गया है extra cord मैंने अटाच किया है अब मैं फिर से यहाँ पर बनाऊंगी जो note three time यहाँ पर देखे अब देखे यहाँ पर जो red cord है side का यहाँ पर total है six तो side का लेना है और देखे टोटल यहाँ पर मैंने three add किया है अब मैं फिर से यहाँ पर सारे cord से pipe in लगा दूंगी देखे सारे cord से लगाया है pipe in अब फिर से वो design side का फ्रेंट्स आपको याद रखना है कि side में देखे यह one two और total यहाँ पर three time pipe in लगेगा तो ऐसे ही करना है हुआ हुआ है अब इस सारे यहाँ पर cord से फिर से यहाँ पर pipe in लगेगा अब देखे लास्ट यहाँ पर है two black cord तो one में मैंने यहाँ पर बिर्स लगाया है अब जो last का बचा है उससे आपको यहाँ पर फिर से लास्ट यहाँ पर pipe in लगा देना है total six cord से तो देखे फेंस यहाँ पर बन गया है यह अब देखिए क्या करना है यहाँ पर last में आया है यहाँ पर black cord तो अब जो यहाँ पर one two three four five six cord में मैं यहाँ पर black cord से लास्ट का जो black cord है उसमें यहाँ पर मैं इस तरह से pipe in वान वान करके इस तरीके से सारे cord से देखिए मैंने लगाया है pipe in friends यह हो गया है हमारा जो butterfly है उसका one part तो आपको same यही process से यहाँ पर और जो one part है यहाँ पर extra बनाना है तो दूसरा part same process से यहाँ पर बनाना है तो और beach का जो design है वो मैं अब बताऊंगी देखिए friends two part is complete तो मैं अब इसको join करूंगी तो इसके लिए यहाँ पर extra लेना है आपको three black cord तो यहाँ पर one में मैं यहाँ पर attach करूंगी यहाँ पर देखिए यहाँ पर attach किया है और यहाँ पर लेना है one black अब फिर से one मैं ने लिया है extra cord इसमें मैं अब देखिए इस तरह से pipe in लगाऊंगी देखिए friends यहाँ पर हो गया है four time pipe in लगाना अब फिर से यह जो cord है इसको लेके फिर से यहाँ पर pipe in लगाना है और यह जो cord है इसको लेकर भी फिर से यहाँ पर देखिए friends यह हो गया है अब यह जो side का 2 cord है उसको लेकिए देखिए अपको क्या करना है यहाँ पर देखिए red cord आया है 1, 2, 3, 4 यह 4 जो red cord है उसमें मैं यहाँ पर देखिए red cord से यहाँ पर मैं pipe in लगाऊंगी इस तरह के से only यहाँ पर red cord से ही लगेगा बीच में जो black है उसमें हमको नहीं लगाना है इस side में भी same यहाँ का जो last का है उससे लेकिए यहाँ पर 3 red cord से यहाँ पर इस तरह से pipe in लगाना है अब यह four cord से यह जो side का है इससे tightly यहाँ पर pipe in लगाना है देखिए यहाँ पर हो गया है अब यह जो side में आया है उसको लेकिए यहाँ पर 3 से 3 red cord जो है इस side का उससे हम यहाँ पर pipe in लगाएंगे अब देखिए friends हमें यह जो two यहाँ पर red cord आया है उसको लेकि यहाँ पर pipe in लगा देना है इस side से tightly और यहाँ पर black cord में भी तो देखिए friends यहाँ पर यह complete है अब यहाँ पर जो two note आया है इसमें मैं one यहाँ पर note लगाऊंगी यहाँ पर simple सा और friends जो यहाँ पर सारे जो extra cord है उसको आप यहाँ पर one one करके cut करना है और पीछे से stick कर देना है तो इस तरीके से तो friends आपको मेरा अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरी चैनल को जरूर लाइक किजिए इस वीडियो को मेरी चैनल को अगर अभी तक अपने subscribe नहीं किया है तो जरूर subscribe किजिए और all new notification पाने के लिए bell icon को press किजिए और थैंक यू फ्रेंट बबाए थैंक्स फर वाचिंग